Hello friends, welcome to my channel Dr Priyanka's Kitchen. आज की मेरी किचन की जो रेसिपी है वो है ये मोटे लाल मिर्च का अचार। इसमें आप एक दो हरी मिर्च भी देख रहे होंगे। तो सबसे पहले तो इन सारी मिर्चों को अच्छी तरह से धोकर पोंछ लेंगे और उसके बाद ये देखिए इन मिर्चों को चुन भी लेंगे। जैसे यहाँ देखिए इसमें कट मार्क है, यहाँ पर ये छेद है, तो ये क्या करेंगे, ये मिर्ची को या हमारा जो मिर्ची का अचार बनेगा उसको धीरे-धीरे करके ये सड़ा सकते हैं। तो बेस्ट होगा कि इसे हम अलग से ही पीसेस में कट करके या कोई और इस्तेमाल में इसको ला लें, ताकि हमारा अचार जिसे हम साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं वो ख़राब ना होने पाए। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, इन्हें हमें धोना है। धोकर या तो आप थोड़ी दस मिनट की धूप दिखा दीजिए ताकि इनका पानी पूरा ख़त्म हो जाए, मॉइस्चर, या फिर अच्छी तरह से हम किसी कॉटन के क्लॉथ से इसको पोंछ देंगे। तो उससे क्या है, ये देखिए बिल्कुल सूखा है। अब हम इनके टिप को इस तरह से कट कर लेंगे ये, और यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे मैंने दो तरह का सेपरेट करके रखा है। इसका रीज़न सिर्फ इतना है कि जैसे ये देखिए इस तरह से बहुत मोटी लाल मिर्च रहे, छोटी-छोटी साइज की रहे, तो इनको हम क्या करेंगे, इस तरह से टिप निकालने के बाद इन्हें हम इस तरह से इनका मुंह खोल सकते हैं। ये आप देख पा रहे होंगे, मैं अच्छी तरह से आपको करके बता रही हूँ। और फिर इनके बीजों को आप चाहें तो निकाल के मसाले के साथ मिक्स कर लें। तो इसे मैं इस तरह से निकाल सकती हूँ। ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल आता है ये। ये देखिए, तो ऐसा करने से क्या है, ये भरने में बहुत आसानी रहेगी और सीधा-सीधा है। दूसरा तरीका ये है कि आप इन मिर्चों को इसी के अंदर इस तरह से थोड़ा सा खुरच खुरच के इनको अंदर ही डाल दे, तो इससे क्या है, मिर्ची का तीखापन भी बना रहेगा, क्योंकि ये मोटी लाल मिर्च जो होती है ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है। एक तरीका और है कि आप, और जो भी छेद वाला आप बनाएंगे उसके लिए ध्यान रखिए कि ये बिल्कुल स्ट्रेट रहे तो अच्छा रहेगा। इतना बड़ा आप ना कट करके इसे आप इस तरह से छोटा सा एक होल बनाइए। लेकिन होल बनाने में बस यही, अ, दिक्कत आएगी आपको कि जब बहुत छोटा होल आप बनाएंगे तो थोड़ी सी आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। छोटे होल में क्या है, ये इस तरह से नाइफ डाल के आप इस तरह से बीजों को अंदर ही अंदर खाली कर लेंगे, जिससे मसाला भरने में आसानी रहे। और अब इस तरह से इसमें मसाले ऐसे होल में भरेंगे। तो ये पूरी तरह से आपकी चॉइस है कि आप इसका मुंह कितना बड़ा बना सकते हैं। ये हो गया हमारा छेद में भरने वाला, जो हम टिप साइड से भरेंगे। इन्हें मैंने अलग कर दिया है। और दूसरा तरीका है कि इस तरह से हमने सबसे पहले ये इसकी टिप कट की तो इनका मुंह बस हमें ये ध्यान रखना होगा कि जब भी हम इसका टिप कट करेंगे तो इसका ये मुंह खुलना नहीं चाहिए, ठीक है। ये मुंह बंद रहना चाहिए। मुंह बंद रहेगा और हम इसे यहाँ पर इस तरह से फाड़ देंगे। ये आप देख पा रहे हैं ये। अब क्या होगा इसमें आसानी कि मुंह इधर से बंद है, इधर ये है, और यहाँ पर हम इसको इस तरह से खोलकर इसमें हम मसाला भरेंगे। तो ये दो तरह से हमारे मसाले बनेंगे। इसके साथ भी सेम ही है। आप चाहें तो इनके बीज निकाल सकते हैं, अलग कर सकते हैं, नहीं तो फिर इसमें ही इसी तरह से पड़ा रहने दें। तो इस तरह से हम सारी मिर्चियों की टिप कट करके आधे को मैं फाड़ रही हूँ और आधे में मैं इस तरह से उसके टिप के साइड में होल करूंगी। यहाँ पर मैंने टोटल एक केजी ये लाल मिर्च लिया हुआ है, जिसे मैंने दो हिस्सों में ऐसे बांट लिया है, जिसमें से आधे में मैंने ये छेद कर लिया और आधे को ये मैंने बीच से फाड़ लिया है, जिसमें देखिए दो तीन आपको ग्रीन मिर्ची भी दिख रही होगी। तो आप इसको भी साथ में इसमें बना सकते हैं, कोई इसके साथ प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए अब इसके लिए मसाला बनाना शुरू करते हैं। तो हम एक किलो मिर्च के हिसाब से ही मसाला तैयार करेंगे। मसाला तैयार करने के लिए सबसे पहले हम एक पैन को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। फिर उसमें दो बड़े चम्मच साबुत धनिया, दो बड़े चम्मच साबुत जीरा, ढाई से तीन बड़े चम्मच साबुत सौंफ। सौंफ की क्वांटिटी हम थोड़े ज़्यादा रखते हैं क्योंकि इससे मसालों का जो है स्वाद थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है। इन्हें हम लो फ्लेम पर ही हल्का सा भून लेंगे। मसालों को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। ज़्यादा भूनने से क्या होगा, इनमें पाए जाने वाले जो एसेंशियल ऑयल्स होते हैं वो यहीं पर रिलीज़ होकर ख़राब हो जाएंगे। तो इन्हें हम बहुत हल्का सा भूनेंगे ताकि जब पीस कर हम इसको अचार में या जहाँ इस्तेमाल करना है वहाँ डालें, तब ये अच्छी तरह से बाहर निकल के अपना स्वाद निकाले वहाँ पर। हमें इन्हें हल्का ही भूनना है, बस मॉइस्चर ख़त्म होने तक को। मॉइस्चर ख़त्म हो गया है तो अब इसमें एक बड़ा चम्मच मेथी दाना ऐड करेंगे। मेथी भी हमने यहाँ पर साबुत ली हुई है, आप चाहे तो पिसा हुआ इस्तेमाल कर सकते हैं। और मेथी डालते ही हम फ्लेम को सबसे पहले ऑफ कर देंगे। फ्लेम ऑफ के बाद ही हमारा ये जो पैन है हल्का भी गर्म है, तो इसे हम थोड़ी देर और इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और जब ये मसाले ठंडे हो जाएंगे तो इन्हें हम दरदरा सा पीस लेंगे। अब इन्हें पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रूम टेम्परेचर में थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसे हम दरदरा सा पीस लेंगे। अब यहाँ पर मैं इसी मसाले में एक से डेढ़ बड़े चम्मच काली सरसों ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो उसे अलग से भून सकते हैं, लेकिन मैं क्या कर रही हूँ, अभी मसाला हल्का गर्म है तो इसमें ही सरसों को ऐड कर दे रही हूँ और इन्हीं के साथ मिक्स कर दे रही हूँ। ये इतने में ही सरसों जो है गर्म हो जाएगी, क्योंकि हमें इनका सिर्फ मॉइस्चर ख़त्म करना है। सरसों भी इनके साथ ही दरदरी सी पिस जाएगी। अब बारी आती है कलौंजी की। कलौंजी भी मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ले रखा है। कलौंजी को अलग करने का कारण सिर्फ इतना है, किसी भी मसाले के साथ इस्तेमाल करने से उस रेसिपी का जो है स्वाद बहुत बढ़ जाता है। पर ध्यान ये रखना है कि कलौंजी का इस्तेमाल कभी भी पीस कर नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितना ही ये साबुत खाने में स्वादिष्ट होता है, स्वास्थ्य के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, पीसने के बाद ये उतना ही कड़वा हो जाता है। तो हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि इसे भी बस हल्का सा भूनना है और इसे इसी तरह साबुत ही उन दरदरे पिसे मसालों के साथ मिक्स कर लेना है। मंगरेल भी हमारी भुन गई है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे मसालों में मैं मिक्स करने जा रही हूँ। अब एक प्लेट में हमने पलट लिया है अपना पिसा हुआ मसाला। ये आप देख सकते हैं कैसे दरदरा हमने पीसा है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मंगरेल, जिसे साबुत ही रखा है। अब अचार में डालने के लिए ऑयल की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 200 सौ एम एल मस्टर्ड ऑयल ले रखा है। आप 200 से 250 एम एल ले सकते हैं। कोई भी अचार बनाने के लिए सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल सबसे बेस्ट होता है। तो इसीलिए ध्यान रखिए कि जब भी कोई अचार बनाएं तो सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें। ऑयल थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं इसमें और इंक्लूड कर रही हूँ, ताकि जब मैं अचार में इसको मिक्स करने लगूँ तो ये एक्स्ट्रा बच जाए तो ठीक है, हम दोबारा इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन ऑयल कम ना होने पाए, क्योंकि इस ऑयल को धुआं निकलने तक गर्म करना है ताकि इसकी झांझ निकल जाए, इसकी कड़वाहट निकल जाए, और फिर इसे ठंडा करके इस्तेमाल करूंगी। तेल से धुआं निकलने लग गया है तो अब फ्लेम को ऑफ करके इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक तेल ठंडा हो रहा है हम अपने बाकी के मसाले तैयार कर लेते हैं। अब मसाले में हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच सादा नमक। नमक वैसे तो एज टू टेस्ट यानी कि स्वाद के अनुसार होता है, पर अचार में थोड़ा सा ज़्यादा डालना चाहिए। इससे क्या होता है, अचार का स्वाद तो बढ़ता ही है, अचार ज़्यादा टाइम तक टिकता है, वो ख़राब नहीं होता है। एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच हींग, एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक से दो बड़ा चम्मच अमचूर पाउडर, दो चम्मच वाइट विनेगर जिसे सफ़ेद सिरका भी बोलते हैं, साथ में दो से तीन नींबू का रस जिसे अभी मैं इसमें डायरेक्ट ही निचोड़ दूंगी। दो नींबू का रस है, तेल ठंडा हो चुका है तो ये दो बड़ी कलशी इसमें हम सरसों का तेल भी ऐड कर देंगे। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तेल ऐड करने से एक तो मसाला थोड़ा थोड़ा सा गीला भी हो जाएगा, दूसरा ये जब तेल के साथ मसाला मिर्ची के अंदर मिक्स होगा तो ये मिर्ची को अंदर से बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने देगा, जिससे जो है अचार की लाइफ थोड़ी सी और बढ़ जाएगी। मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है तो अब हम इसकी फिलिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ये होल वाले में फिलिंग कर रही हूँ। इसकी फिलिंग थोड़ी सी मुश्किल होती है। ये इस तरह से फिल करते जाइए और किसी स्पून की हेल्प से या फिर इस तरह से फिंगर से ही इसको हम पूरा टाइट अच्छी तरह से फिल करेंगे। इस तरह से दबाते हुए करेंगे। ये देखिए, मसाला अच्छी तरह से फिल हो गया है। तो इसी तरह से हम सारी ये होल वाली मिर्ची को फिल कर लेंगे। अब बारी आती है ये लंबाई में कटी हुई मिर्च की फिलिंग की। इनको फिल करना बहुत ही आसान है। ये आप देख रहे हैं, इस तरह से मसाले को डालते जाएँगे और ऐसे दबा दबा कर इसको भरते जाएँगे, क्योंकि जब मिर्ची मसालेदार होगी तभी खाने में इसका स्वाद ज़्यादा आएगा। और जो एक्स्ट्रा मसाला लगे उसे इस तरह से क्लीन कर देंगे। इसी तरह से हम बाकी की मिर्ची भी फिल कर लेंगे। तो इस तरह से हम इन सारे मिर्चों को अच्छी तरह से मसाले से भर लेंगे। बीच से फाड़ कर जो मैंने मिर्ची भरी है वो आप देख सकते हैं इस तरह से है। और ये दूसरी है जो हमने टिप कट करके होल बनाया था और उसमें इसकी फिलिंग की है। तो ये आपकी अपनी चॉइस है कि आप कैसी मिर्ची बनाना चाहते हैं। स्वाद में कोई फ़र्क नहीं रहेगा, सिर्फ देखने में डिफरेंस आता है, हो गया। आपको मेरी ये मिर्च बनाने की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। ये अचार साल भर तक आराम से चलता है और अगर आप इसको बहुत सलीके से बनाएँगे तो आप इसको लगभग दो से तीन सालों तक इस अचार को रख सकते हैं स्टोर करके और आराम से दो तीन सालों तक इसको एंजॉय कर सकते हैं। अब आते हैं हम लास्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर मैंने देखिए ये चीनी मिट्टी की एक बर्नी ले रखी है, जिसे धोकर, सुखाकर और स्टेरलाइज कर रखा है। दूसरा हमने यहाँ पर लिया है एक कांच का जार, जिसे इस कांच के जार को भी मैंने धोकर सुखाया है और स्टेरलाइज किया है। अब यहाँ पर स्टेरलाइज कैसे करना है ये प्रोसेस, इसके पहले मैंने हरी मिर्च का अचार बनाया था, उसमें मैंने कांच के जार को स्टेरलाइज करना बताया था। तो आप चाहें तो मेरी पुरानी वाली वीडियो देख सकते हैं। तो दोनों मैंने धोकर सुखाकर स्टेरलाइज कर रखा है। इससे क्या होता, नहीं आप अगर स्टेरलाइज कर सकते हैं तो इसे आप अच्छी तरह से धूप दिखा दीजिए ताकि इसमें ज़रा भी मॉइस्चर न रहे, नहीं तो आपका अचार खराब हो सकता है। अब उसके बाद यहाँ पर मैंने जो सरसों का तेल उबाल कर ठंडा किया था उसको मैं इस जार में थोड़ा सा ले लूँगी, दोनों ही जार में, और इसे इस तरह से रोल करके ऑयल को पूरे जार में पहुंचा दूंगी ताकि जार में जो है तेल की ग्रीसिंग हो सके। इससे भी अचार लंबे समय तक टिकता है और अचार के ख़राब होने का चांस पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। ये आप देख सकते हैं पूरे बर्नी में मैंने ऑयल की ग्रीसिंग कर ली है। इसी तरह से इस कांच के जार में भी कर लूँगी। आप चाहें तो दोनों ही कांच का जार इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों ही आप चीनी मिट्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये पूरी तरह से आपके ऊपर है। तो अब जो अचार मैंने ये टिप में भर रखा था उसे इस लंबे वाले जार में ऐसे लंबाई में करके भर दूंगी। लंबाई में भरने से क्या है, ज़्यादा मिर्च इसमें अटेगा और ऊपर से जो है इसका जो मसाला आप देख रहे हैं वो इधर उधर बिखरेगा नहीं, बल्कि इसमें टिका रहेगा। तो सबसे नीचे मैं लंबे लंबे वाली मिर्ची डाल रही हूँ और उसके ऊपर छोटे वाले डाल दूंगी। अब बारी आती है लंबाई में काट कर भरे हुए अचार की। चूंकि ये लंबाई में कटे हैं तो कोशिश करूंगी कि इनको थोड़ा सा स्लैंट में रखूं ताकि इनका मसाला बिखरे नहीं।
दोनों मिर्च बहुत ही परफेक्टली अट गई है। अब बारी आती है इस बचे हुए सरसों के तेल की, जो मैंने ढेर सारा बचा रखा था। इसमें अब मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये इसलिए कि कश्मीरी लाल मिर्च बहुत तीखी नहीं होती है। दूसरे ये अपना जो रेड कलर छोड़ती है वो पूरा इस तेल में देखिए अच्छी तरह से समा जाएगा। तो फिर जब हम इस कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को तेल के साथ इस अचार में डालेंगे तो अचार कितना भी पुराना क्यों ना हो जाए, ये अचार अपना कलर चेंज नहीं करेगा। अब इस पूरे तेल को हम इस दोनों बरनी में डाल देंगे। तेल डालने के बाद हम इस बरनी को हल्के हाथों से ऐसे करके हिला देंगे, सावधानी से हिलाएँगे। इससे क्या होगा, ये जो तेल हमने अभी डाला है वो सब जगह अच्छी तरह से फैल जाएगा। ये तो ट्रांसपेरेंट है तो इसमें आपको नज़र आ रहा होगा, ऑयल का मूवमेंट आपको समझ में आ रहा होगा। इस जार को हम हफ्ते भर तक धूप दिखाएँगे। बेस्ट होगा कि इसके ऊपर हम कोई कॉटन का क्लॉथ लगा दें ताकि धूप अंदर भी जाए और इसमें कोई कचरा ना जाने पाए। तो इस तरह से हम कॉटन का क्लॉथ लगा के, रबर बैंड लगा के इसको सात से आठ दिन यानी हफ्ते भर की धूप देंगे। उसके बाद इसके मसाले जो हैं क्या अच्छी तरह से उसमें गल जाएँगे और हफ्ते भर बाद ही आप इसको खाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस अचार को ज़रूर घर में ट्राई करिए और इसे साल भर तक आराम से स्टोर करके रखिए। तो मेरी ये रेसिपी देखने के लिए thank you so much friends.